जय श्री राधे कृष्णा साथियों, मैं भी कृष्णा Gyan Sahara चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप? आपके अच्छे स्वास्थ्य और सुखद जीवन की मंगल कामना करती हूँ। आपके और अपने इष्ट देवों को कोटि कोटि नमन करते हुए, बड़ों को प्रणाम करते हुए वीडियो प्रारंभ करते हैं। साथियों, आज मैं बात करूंगी चमत्कार एक चुटकी हल्दी का। कैसे करेगा, किस प्रकार आपके गुरु ग्रह को मजबूत करेगा और आपके कार्य बनाएगा, आज की वीडियो में समझ जानकारी लेकर मैं आपके बीच में। तो चलिए झटपट वीडियो प्रारंभ कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आज मैं बात कर रही हूँ एक चुटकी हल्दी के चमत्कार की। हल्दी किसको रिप्रेजेंट करता है? हमारे गुरु ग्रह को। यदि हमारी कुंडली में गुरु ग्रह कमजोर होता है तो हमें क्या समस्या आती है कि हमें सबसे पहली समस्या तो हमें धन की आती है। धन का अभाव हो जाता है, धन रुक जाता है, धन खो जाता है, चोरी हो जाता है, कर्जा हो जाता है और हमारे घर में बरकत नहीं रहती। दूसरी बात, विवाह के मार्ग में अनेकों बाधाएं आती हैं, विवाह किसी भी तरह सेट नहीं होके देता। तीसरी बात, वैवाहिक जीवन सुख में नहीं होता अगर हमारा गुरु ग्रह कुंडली में कमजोर होता है। और अगर हमें ये भी नहीं पता हमारी कुंडली में गुरु ग्रह हमारा कमजोर है कि नहीं, लेकिन ये जो मैंने आपको चीजें बताई हैं इनसे आप सफर कर रहे हैं तो आप ये मान लीजिए कि आपको गुरु ग्रह को मजबूत करना है, भगवान श्री हरि विष्णु जी को और लक्ष्मी जी को प्रसन्न करना है, जिससे कि हमारे ये सारे कार्य सुचारू रूप से चले, हमारे घर में धन आगमन के मार्ग बने, वे मंगल कार्य प्रारंभ हो जाए, विवाह के मार्ग में जो बाधाएं आ रही हैं वो दूर हो जाए, और अगर पति पत्नी के बीच में कलेश है, प्रेम नहीं है तो वो भी दूर हो जाए। करना क्या है आपको? ये सात गुरुवार का उपाय है, यानी कि थर्सडे, यानी कि कोई इसे वीरवार कहता है, बृहस्पतिवार कहता है, गुरुवार कहता है या थर्सडे कहते हैं। सात थर्सडे तक आपको ये करना है। प्रातःकाल नहाएंगे, धोएंगे, जो भी आप करेंगे, उससे पहले आपको एक चुटकी हल्दी पानी में, एक मग्गे में या किसी भी बकेट में जिसमें आप नहाएंगे, एक चुटकी हल्दी डालकर कम से कम पंद्रह मिनट के लिए छोड़ना है। ऐसा नहीं कि आपने हल्दी डाली और फिर आपने फटाफट से नहा लिया, नहीं, कम से कम पंद्रह मिनट एक चुटकी हल्दी को उस पानी के अंदर रहना चाहिए, जिससे उसका प्रभाव, उसका ओरा उस जल में अच्छे से समा जाए, जिससे कि आप स्नान करेंगे। ठीक है, उसके पश्चात नहा धो के संभवतः पीले वस्त्र, आप मतलब अगर इस तरह की परेशानी है तो आपके पास नहीं है तो चाहे एक दुपट्टा ही ले लो पीले रंग का। वैसे महिलाओं के पास तो आमतौर पे बच्चियों का तो फेवरेट कलर होता है येलो, ठीक है, नहीं है तो भी, और अगर बॉयज हैं और कोई छोटा छोटे लड़के हैं तो येलो कलर की टी शर्ट, अदरवाइज कोई येलो कलर का हैंकी आपके पास जरूर होना चाहिए अगर इस तरह की परेशानी का आप सामना कर रहे हैं। तो गुरुवार के दिन नहा धोकर अगर आपके पास ये पीले कपड़े हैं तो पीले कपड़े पहनिए, नहीं है तो पीले रंग का दुपट्टा, पीले रंग का रुमाल, कोई ना कोई आपके पास होना चाहिए जो आप अपने सर के ऊपर रखें पूजा के समय।
उसके पश्चात आपको क्या करना है कि एक चुटकी हल्दी लेनी है और वो तो पानी से आपने स्नान कर लिया, उसको गाय के शुद्ध घी में, थोड़ा सा गाय का शुद्ध घी लीजिए, थोड़ा सा ही चाहिए, बहुत ही थोड़ा, जिसमें वो हल्दी का पेस्ट बन जाए, बस एक चुटकी हल्दी, ये, ये चुटकी है मेरी, एक चुटकी हल्दी का पेस्ट बन जाए, बस इतना सा बनाने लेना है आपको। फिर आप भगवान श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी के समक्ष बैठिए, दीपक प्रज्वलित करिए, फूल चढ़ाइए, फल चढ़ाइए, जो भी आपकी सामर्थ्य है वो आप कीजिए, व्रत कीजिए या ना कीजिए, इसमें कोई बाध्यता व्रत की नहीं है, ठीक है। उसके बाद आपने जब अपनी पूरी की पूरी पूजा जो भी आपको करनी है कर लीजिए, जो मंत्र आपको आता है वो कर लीजिए, जितनी मर्जी बार कर लीजिए, कोई भी बाध्यता इसमें रुकावट नहीं है। उसके बाद आपने अपनी मनोकामना कहनी है। धन का अभाव है तो एक है, दो है, चार है, जितनी भी है, धन का अभाव है, मेरे घर धन की बहुत परेशानी है, कर्जा बहुत बढ़ता चला जा रहा है, पैसा नहीं आ रहा है, जिन्होंने ले लिया वो दे नहीं रहे हैं, ये वाली दिक्कत। माता लक्ष्मी हमसे पता नहीं क्यों नाराज हो गई है, क्यों हमारे घर में बरकत नहीं हो रही है, मेरे बच्चों के विवाह के मांगलिक कार्य क्यों नहीं हो पा रहे, मैं तो बहुत दिनों से कोशिश कर रही हूँ या कर रहा हूँ, या बच्चे स्वयं के, हम तो बहुत दिन से प्रयास कर रहे हैं, हमारा मनवांछित वर या वधू नहीं मिल पा रही है। शादी हो गई है बच्चों की, लेकिन उनका आपस में तालमेल नहीं बैठ पा रहा, रिश्तों में मिठास नहीं है, रिश्तों में प्रेम नहीं है, मन मुटाव है, अनबन है, क्या करें। जब इतनी सारी परेशानी है, कुछ भी आपके अंदर कोई भी दिक्कत है, आपकी है या आपके बच्चों की है, उनके विषय में आप अपनी मनोकामना करें कि हे प्रभु अब ये ठीक हो जाए, बस बहुत हो गया, अब ये ठीक हो जाए, है ना। बिल्कुल प्रेम भाव से, बिल्कुल अंदर से भाव आपके निकल के आने चाहिए। मतलब आप ये ना सोचिएगा कि एक चुटकी हल्दी से क्या होता है, बहुत होता है, बहुत होता है। ये सब भाव रखने के बाद आपने जो वो घी में हल्दी का पेस्ट बनाया है, उसमें से भगवान जी को आपने तिलक लगा दिया, ठीक है। उसी फिंगर से, जिस फिंगर से आपने भगवान जी को तिलक लगाया, फिर लीजिए एक तिलक छोटा सा अपने मस्तक पर लगाइए, फिर लीजिए एक तिलक छोटा सा अपने दोनों कानों पर लगाइए, छोटा सा ही लगाना। अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई देखेगा तो कहेगा ये सारे सारे क्या लगे, नहीं चमकता है वो, बहुत छोटा सा लगाएंगे नहीं चमकता है। फिर एक तिलक आपने यहाँ पर गले पे लगाना है, ठीक है। एक तिलक आपको अपने दोनों बाजू में लगाना है, यहाँ पर सेंटर में। ये जो हमारे कर है, ये यही तो कर्म है ना, इन्हीं से तो मेहनत करते हैं, इन्हीं से तो हम कर्म करते हैं, ठीक है। एक यहाँ, एक यहाँ, और एक छोटा सा तिलक आपको अपनी नाभि पे लगाना है। ये पांच जगह आपको तिलक लगाना है भगवान जी को लगाने के बाद, एक मस्तक पर, फिर कान पर, फिर आपको गले पर, फिर आपको हाथों पर, और फिर आपको अपनी नाभि पर। बस ये लगा के भगवान के ऊपर सब कुछ छोड़ दीजिए। ये उपाय इतना जबरदस्त काम करता है। आप सात गुरुवार तो कम से कम करिए ही करिए। और जब आपको लगे ना कि हमारे तो काम बनने शुरू हो गए, अब तो देखो बच्चे के रिश्ते अच्छे आने लगे हैं, विवाह की बात चलने लगी, इसे छोड़िएगा मत, इसे करते रहिएगा, इसे करने में कोई भी दिक्कत नहीं है, कोई भी परेशानी नहीं है। अगर आपको पीरियड आ जाता है और उस गुरुवार को आप नहीं कर पाते, कोई बात नहीं, फिर अगले गुरुवार को कर लो, सात को कर लो, नौ को कर लो, ग्यारह को कर लो, करते रहो। जो व्रत करते हैं उनके लिए तो बहुत आसान है ही है, जो व्रत नहीं करते वो भी कर सकते हैं। प्रातःकाल ही करना है, जितनी जल्दी हो सके उतना करना है। अगर आप वर्किंग है तो भी, नॉन वर्किंग है तो भी। वर्किंग है तो एक छोटी सी माचिस की तिल्ली ले लीजिएगा, मैं आपको दिखा देती हूँ, मेरे पास है यहाँ पर। तो ना आपको ऐसा भी नहीं लगेगा कि भी आपको ऑफिस जाना है। तो इसका जो पीछे वाला हिस्सा होता है ना, ये रहा, ये इससे आप लेंगे ना तो बहुत छोटा सा डॉट लगता है, बहुत छोटा सा। और इसमें कोई शर्म की बात तो है ही नहीं, भगवान की पूजा ही तो की है, इसमें तो कोई शर्म की बात है नहीं। यहाँ भी लगाइए तो यहाँ भी लगाइए और नाभि पे लगाइए और कपड़े पहन के आप अपना जो भी आपको करना है करिए। ये कितना चमत्कारी उपाय है, एक चुटकी हल्दी का करके देखिए, सारे के सारे कार्य न बने तो कहना, और लेकिन भगवान पर विश्वास जरूर रखेंगे। ऐसा नहीं है कि मैडम ने बोल दिया था हमारा तो हुआ ही नहीं, पता नहीं कैसे होता है, कुछ भी काम नहीं करा, आपका तो उपाय कुछ काम ही नहीं करा। बहुत सारे बच्चे लिखते हैं आपका उपाय करते हैं हमारे से सारे काम बनने शुरू हो गए, हमारे जीवन में तो इतना परिवर्तन हो गया, मैं तो बहुत खुश रहने लगी। कुछ बच्चे लिखते हैं हमारा तो कभी कुछ होता ही नहीं। सब तरह का है, सबका अपना अपना हिसाब है, लेकिन विश्वास से करो, ये नहीं काम करेगा तो वो करेगा, वो नहीं करेगा तो वो करेगा, वो नहीं करेगा तो वो करेगा, कोई ना कोई तो जरूर ही करेगा। विश्वास के साथ करते रहो, प्रेम के साथ करते रहो, अपने मन को स्वच्छ रखो, अपने विचारों को स्वच्छ रखो, अपनी जिह्वा को स्वच्छ रखो और ईश्वर पर विश्वास रखो। तो आज के लिए इतना ही। आशा करती हूँ ये एक चुटकी हल्दी का उपाय आपके लिए बहुत चमत्कारी साबित होगा। मिलती हूँ एक और जबरदस्त वीडियो के साथ, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना और अपने अपनों का ख्याल कीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, जितना चाहे फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर कीजिए। कमेंट बॉक्स में ओम नमो भगवते वासुदेवाय, राधे राधे, हर हर महादेव कुछ भी लिखे, लेकिन लिखिए जरूर। ईश्वर आपकी मदद करे।